मध्य प्रदेश के खंडवा प्रकाश चंद आर्य साहब की कोर्ट ने जीजा साली, जिन पर हत्या का आरोप था, उन्हें दोषी मानते हुए उम्र कैद की सजा और पच्चीस हजार रुपए के जुर्माने से दंडित किया है। दरअसल शबाना और उसके जीजा दोनों पर यह आरोप था कि उन्होंने संजू बामने निवासी चिराखदान मल्टी की मिलकर न सिर्फ हत्या की बल्कि उसकी हत्या के सबूत भी छुपाने का प्रयास किया। आपको बता दें, कोतवाली थाने का यह मामला है। रामनगर चौकी के अंतर्गत चिरा खदान मल्टी आता है। वहां पर एक ब्लॉक में संजू बामने और शबाना मिलकर रहते थे। शबाना के पति ने उसे छोड़ दिया था, जिसके बाद से वह संजू के साथ रह रही थी। और आपको बता दें, संजू पर शबाना आरोप लगाती थी कि वह शराब पीकर इसके साथ मारपीट करता था। संजू और शबाना की ज़िंदगी में शबाना के जीजा आए और जीजा साली के बीच में कहानियां किस्से शुरू हो गए। उसके पश्चात संजू बामने को ठिकाने लगाने का दोनों ने प्लान किया और घटना दिनांक की रात को दोनों ने मिलकर संजू की हत्या कर दी और हत्या के बाद शर्ट, दरी, दीवार पर लगा खून और जितने भी सबूत थे उनको छुपाने का प्रयास किया। शबाना पति संजू और हकीम बख्श पिता मौला, इन दोनों को खंडवा कोर्ट ने उम्र कैद की सजा के साथ साथ पच्चीस हजार रुपये के जुर्माने से दंडित किया है। आपको यह भी बता दें कि इस खबर को हमने बहुत अच्छे से कवर किया था और आ, पिछली जो रिपोर्ट्स थी उनमें बताया था कि किस तरीके से जो शबाना है वह संजू की हत्या करने के बाद ड्रामा कर, करती हुई नजर आई थी और रोती गाती नजर आई थी कि उसके साथ उसकी ज़िंदगी बर्बाद हो गई और ऐसा हो गया वैसा हो गया। कुल मिलाकर एक्टिंग उसकी नहीं चल पाई। बहुत दिन तक, बहुत समय तक उन्होंने पुलिस को गुमराह करने की कोशिश की और फरियादी बनने की कोशिश की, पीड़िता बनने की कोशिश की और संजू की एक अच्छी पत्नी बनकर पत, पत्नी दिखाने का उसने प्रयास किया कि वह संजू की अच्छी पत्नी है, लेकिन हत्या उसने और उसके जीजा हकीम बख्श ने मिलकर की थी। कुल मिलाकर पुलिस के सामने उनकी एक नहीं चली, उनका ड्रामा ज़्यादा समय तक नहीं चला और फिर दोनों ने स्वीकार किया कि किस तरीके से शबाना और हकीम बख्श ने मिलकर संजू बामने की हत्या की। संजू बामने को लगभग रात को दो से तीन बजे के बीच में इन दोनों ने मिलकर मारा और मारने के बाद एक पोटली बनाकर लगभग चार सवा चार बजे के आसपास ये लोग चिरा खदान में जो तालाब है वहाँ पर गए और वहाँ पर पोटली को डंप कर दिया। इस दौरान आपको बता दें, सामने एक महिला का पति जो सब्जी बेचने का काम करता है, सुबह सुबह मंडी में जाता था, उन्होंने इन्हें पोटली पर पोटली ले जाते देख लिया और उन्होंने पुलिस को पूरी कहानी बताई थी। पुलिस ने इनके घर पर कई बार सर्चिंग की, कई बार सबूत ढूँढने का प्रयास किया। शुरुआत में पुलिस दो तीन बार में फेल हो गई क्योंकि इन्होंने इतने अच्छे तरीके से सबूतों को मिटाया था कि पुलिस को भी सबूत जुटाने में पसीने आ गए थे। लेकिन कहते हैं ना, पुलिस के हाथ लंबे होते हैं, कानून के हाथ लंबे होते हैं और कानून के हाथ इन दोनों की गर्दन तक पहुँचे। और इस मामले में एक अच्छी बात यह है कि हत्या का जो जजमेंट है वो विद इन वन ईयर आ गया। इस मामले में एमएल सोलंकी जो सरकारी वकील हैं, जिन्होंने संजू बामने के परिवार को न्याय दिलाने का काम किया, उन्होंने कोतवाली थाने की टीम ने उस समय खंडवा सीएसपी ललित गठरे हुआ करते थे, कोतवाली थाना प्रभारी बीएल मंडलोई हुआ करते थे और सुभाष नावड़े उस समय कोतवाली में सब इंस्पेक्टर के तौर पर अपनी सेवाएँ दे रहे थे। इन सबने मिलकर बहुत मेहनत की थी और कोतवाली की पूरी टीम ने, डॉग स्क्वाड की टीम ने भी आपको बता दें काफ़ी मेहनत की थी। Finger expert, forensic team Shri Mujalde, सबने मिलकर बहुत मेहनत की थी और मेहनत का नतीजा ये हुआ था कि पुलिस इस हत्याकांड को सुलझाने में सफल हुई थी। इसके अलावा आपको बता दें, इस तरह के मर्डर में जब सज़ा होती है तो इस सज़ा के पीछे बहुत लोगों की मेहनत छिपी होती है। जिन जिन का नाम हमने आपको बताया, चाहे पुलिस की टीम हो, चाहे डॉग स्क्वाड की टीम हो, चाहे फॉरेंसिक एक्सपर्ट की टीम हो, चाहे सरकारी वकील की टीम हो, लिखा पढ़ी मजबूत करनी पड़ती है, गवाहों का भी रोल रहता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि फास्ट ट्रैक कोर्ट में संभवतः ये ट्रायल चला होगा, इसलिए लगभग एक साल के अंदर इस पूरे मामले में फैसला आ गया। पिछले साल 2021 में छठवें महीने में यह हत्या हुई थी और आज लगभग सवा साल बाद इस हत्याकांड का फैसला आ गया और कोर्ट ने आजीवन सजा, उम्र कैद की सजा इन दोनों को सुनाई है। अब ये उम्र कैद जेल की सलाखों के पीछे काटेंगे और रहेंगे। और आपको बता दें कि इस दौरान जो महिला है शबाना और हुक्म बख्श है, कहीं ना कहीं इनके मन में अब ये होगा कि इन्होंने ऐसा क्यों कर दिया। लेकिन अब पछताए क्या हो जब चिड़िया चुग गई खेत। अब आजीवन इनको अपनी ज़िंदगी जेल की सलाखों के पीछे गुजारनी पड़ेगी।
कौन से थाने का मामला है? कौन से कुछ लाइन में।
हाँ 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 हाँ।
पता है एक फिर से बड़ा फैसला आया है क्या मामला?
हाँ। यहाँ पर चिराग अदान में एक व्यक्ति की लाश में संजय नाम के व्यक्ति की लाश मिली थी। तो पुलिस ने अनुसंधान करा अनुसंधान पूर्ण कर और आरोपी सबाना और हकीम बख्श को बनाया। तो न्यायालय ने आज विशेष न्यायालय एस टी कोर्ट ने बड़ा फैसला दिया है। सबको आजीवन कारावास की सजा और पच्चीस पच्चीस हज़ार जुर्माना और एस टी में सजा हुई आजीवन कारावास की।
ये दोनों जो सवाना और ये जो दोनों हैं ये क्या कि रिश्ते में क्या लगते थे ये लोग?
दोनों सबाना और संजय जो प्रेमी प्रेमिका थे तो उसके अवैध अवैध रूप से दोनों साथ में रहते थे।
जिसने जो हत्यारा जिसके साथ मिलकर साजिश की थी ये कौन थे?
वो उसका मौसा था खुद खुदा बख्श ये जीजा था जीजा था खुद।